नमस्कार, Samachar Bundelkhand में आपका स्वागत है। मैं हूं जॉली। आइए नजर डालते हैं झांसी की खास खबरों पर।
रहस्यमय परिस्थितियों में लापता एक युवक की सीमावर्ती मध्य प्रदेश की सीमा पर स्थित उन्नाव बालाजी के पास से निकली पहुंच नदी में मिली लाश के मामले से पुलिस ने पर्दा उठा दिया है। इस मामले में पुलिस ने एक महिला सहित सात आरोपियों को गिरफ्तार किया है। घटना का कारण मृतक तथा आरोपियों में से एक आरोपी की बहन के बीच प्रेम संबंध बताए गए हैं। इस घटना का खुलासा करते हुए वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक राजेश एस ने बताया कि नेहरू पार्क के सामने वाली गली तालपुरा में रहने वाले छोटू परिहार ने अपने बड़े भाई अरुण परिहार के लापता होने की सूचना दर्ज कराते हुए बताया था कि उसका बड़ा भाई 12 जनवरी को कोतवाली थाना क्षेत्र के बड़ा गांव गेट स्थित देवलाल चौबे का अखाड़ा जाने की बात कहकर निकला था, लेकिन इसके बाद लौटकर नहीं आया। 13 जनवरी को पुलिस ने इस मामले में गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कर ली। 14 जनवरी को उन्नाव बालाजी के पास से निकली बेतवा नदी में एक युवक का शव मिला। इसकी जानकारी मिलने के बाद 15 जनवरी को जब छोटू परिहार पोस्टमार्टम हाउस पहुंचा तो उसने शव की शनाख्त अपने बड़े भाई अरुण परिहार के रूप में की। इस मामले में छोटू परिहार के प्रार्थना पत्र के आधार पर पुलिस ने सात आरोपियों के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज कर लिया। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक ने बताया कि इस हत्या का लाश को नदी में फेंके जाने के मामले की जब विवेचना की गई तो इस मामले में दर्ज आरोपी नंदराम उर्फ लुड़ी वंशकार पुत्र स्वर्गीय रघुवर दयाल निवासी देवलाल चौबे का अखाड़ा डडियापुरा थाना कोतवाली, विशाल वंशकार पुत्र स्वर्गीय महेश वंशकार, श्रीमती मीना वंशकार पत्नी नंदराम, ऋतिक वंशकार पुत्र स्वर्गीय महेश विकास ठाकुर पुत्र स्वर्गीय बलवान ठाकुर निवासी मिशन कंपाउंड मस्जिद के पास जेपी यादव का किराए का मकान थाना सीपरी बाजार झांसी का मूल पता बाबूलाल कारखाने के पीछे सुजीत तिवारी की गली के अंदर थाना नवाबाद, अंकित बाथम पुत्र कमलेश उर्फ कम्मू बाथम निवासी बड़ा गांव गेट बाहर पलक पैलेस के पीछे खारा कुआं थाना कोतवाली, मूल पता कालपी राजेंद्र नगर थाना कोतवाली उरई जनपद जालौन। चंद्रपाल अहिरवार निवासी पहलगांव थाना सीपरी बाजार को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ के दौरान इन आरोपियों ने बताया कि मृतक अरुण परिहार के आरोपियों में से एक अंकित बाथम की बहन से प्रेम संबंध थे। इस बात को लेकर कई बार अंकित तथा उसके भाई नितिन ने अरुण को बहन से दूर रहने के लिए कहा था। घटना के कुछ दिनों पहले अंकित बाथम की बहन की सगाई का कार्यक्रम चल रहा था, तभी वहां पर अरुण पहुंच गया और उसके रिश्तेदारों से सगाई करने से मना किया। इस बेइज्जती का बदला लेने के लिए अंकित ने अपने बाकी साथियों के साथ मिलकर योजना बनाई और अरुण को पार्टी के बहाने नंदराम के आवास पर बुलाया। इसके बाद योजनाबद्ध तरीके से अरुण के सिर पर डंडों से वार कर दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। अरुण के मरने के बाद सभी ने मिलकर उसकी लाश एक कार में रखी और उन्नाव बालाजी लेकर पहुंच नदी में फेंक दी।
हत्या आरोपियों की निशानदेही पर पुलिस ने हत्या में प्रयुक्त डंडे तथा कार के अलावा मृतक अरुण की मोटरसाइकिल भी बरामद कर ली है। इस मामले में अंकित का भाई नितिन तथा एक अन्य आरोपी राहुल फरार बताया गया है। फ़िलहाल पुलिस उन दोनों आरोपियों की तलाश कर रही है। झांसी से मनीष अली के साथ ब्रजेश परिहार की रिपोर्ट।
झांसी जनपद में थाना कोतवाली क्षेत्र अंतर्गत एक व्यक्ति की गुमशुदगी तेरह तारीख को लिखी गई थी। बारह तारीख को रात शाम को अपना घर में अकड़ा जाने के बाद कहकर वो निकल गए थे, अरुण करके एक व्यक्ति। तेरह तारीख को उनको गुमशुदगी लिखने के बाद चौदह तारीख को दतिया जनपद मध्य प्रदेश में उन्नाव थाना पड़ता, वहाँ पे डेड बॉडी मिल गई थी। परिवार लोग ले जाके पहचान भी किया गया था। वो जब डेड बॉडी मिल गई थी उसके बाद पुलिस तुरंत मुकदमा लिखकर इन्वेस्टिगेशन शुरू किया था। इसमें ये पता चल गया कि जो मृतक है वो एक लड़की से प्यार करता था और जब लड़की का सगाई किसी और से हो हो रही थी आठ जनवरी को, मृतक वहाँ जाके हंगामा कर दिया था, जिसको लेकर जो लड़की का परिजन एक योजना बनाए थे। इसमें लड़की का भाई दो लोग हैं, वो लोग पूरा मिलकर इस घटना को प्लान किया था। मृतक को एक दिन पहले बारह तारीख को बारह बटे तेरह रात्रि को फ़ोन करके बुलाया गया था। बुलाकर एक घर पे इनको पी कंबल उनको ऊपर डाल के पूरा डंडों से मारपीट करके हत्या कर दिया। हत्या करने के बाद इनको शव को छिपाने के लिए तीन लोग निकले थे और मारुति कार में डालकर ये लोग पहुँच नदी में डाल दिया था, जो डेड बॉडी मध्य प्रदेश में मिल गई थी। इस घटना में कुल नौ लोग इन्वॉल्व थे, पूरा मारपीट करने में और इनको बुला के सब चीज़ करने में। नौ लोग में कुल हम लोग सात लोग गिरफ्तार कर लिया गया। अड़तालीस घंटे के अंदर हम लोग पूरा घटना खुलासा किया। पूरा टीम को हम लोग पंद्रह हज़ार का इनाम भी दिया जा रहा है। अभी दो लोग शेष है, उन लोगों को भी जल्दी गिरफ्तार कर लेंगे। इसमें घटना का मुख्य अभियुक्त जो प्लान बनाने में जो लड़की का दो भाई है, उसमें एक भाई को हम लोग गिरफ्तार कर लिया। हाँ, वही पूरा उनका और दूसरा भाई के साथ मिलके ये पूरा घटना का प्लान किया था और पूछताछ में अक्सर भी कर रहा है कि वो मारुति गाड़ी में स्वयं गए थे, कहाँ डालना है, किस नदी में डालेंगे तो कहाँ कोई पहचान नहीं पाएंगे, इस तरह का योजना भी।